आज हम एक स्पेशल Bearing के बारे में बताएंगे और ऐसा Bearing जो पूरे यूट्यूब पर भी नहीं मिलेगा। मैं आपको गारंटी देता हूं, लिख के देता हूं, सर्च करके देख लो, नहीं मिलेगा। तो इस स्पेशल Bearing को जानने के लिए बने रहिए अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो चलिए शुरू करते हैं। Bearing नंबर मैं ले लेता हूं, एनसीएफ की सीरीज है मेरी, यानी कि एनसीएफ उनतीस चौंतीस। आइएगा स्क्रीन पे देखेंगे। Bearing नंबर लिया है मैंने उनतीस चौंतीस का और इसकी पूरी सीरीज क्या होती है मैं यहां लिख देता हूं एनसीएफ, ये इसकी सीरीज आएगी, यानी कि उनतीस चौंतीस। कहीं Bearing अगर ये लिखा हुआ मिलेगा, इसके आगे दूसरा Bearing ये भी लिखा मिल सकता है, यानी कि उनतीस चौंतीस और यहां पर सीवी भी मिल सकता है, या फिर मेरा मिल सकता है S L, S L one eight two nine three four. अगर ये Bearing लिखा है तो ये भी और ये भी दोनों सेम सेम Bearing है, ये बात याद रखेंगे। अब इस स्पेशल Bearing मैंने क्यों कहा, क्योंकि ये Bearing की अगर मैं चौंतीस के हिसाब से आईडी ओडी लेता हूं, इसकी जो डायमेंशंस है, यानी कि इसकी आईडी आ जाएगी हमारी एक सौ सत्तर और इसकी ओडी आ रही है मेरी दो सौ तीस। अब ध्यान रखेंगे इस चौंतीस के Bearing में कोई भी सीरीज का Bearing आप उठाकर देख लेंगे, चौंतीस की जो सीरीज होगी उसमें एक सौ सत्तर आईडी जरूर मिलेगी, बाद में जहां पर चौंतीस होगा, लेकिन उसकी ओडी यानी कि आउटर डायामीटर वो दो सौ तीस नहीं मिलेगा, वो तीन सौ प्लस मिलेगा, यानी कि तीन सौ के आसपास। जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूं, मेरा कोई Bearing नंबर है, यहां पर मेरा Bearing ले लिया मैंने बाईस दो सौ चौंतीस, देखिए बाद में चौंतीस है तो इसकी आईडी मेरी कितनी हो गई एक सौ सत्तर, और इसकी जो ओडी आ जाएगी मेरी वो आएगी अप्रोक्सीमेटली तीन सौ दस, यानी कि तीन सौ दस देखेंगे एक दो सौ तीस और तीन सौ दस में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। और इसकी जो विड्थ आएगी यानी कि थिकनेस भी आती है इसकी करीब छियासी, लेकिन इसकी जो टी आती है यानी कि चौड़ाई वो छत्तीस के आसपास ही आएगी, यानी कि चौड़ाई, यानी कि कुल मिलाकर ये कह सकते हैं इस स्पेशल Bearing की जो डायमेंशन है यानी कि जगह बहुत कम घेरता है क्योंकि ओडी बहुत कम है और यानी कि इसकी चौड़ाई यानी कि मोटाई बहुत कम है छत्तीस, इनकी छियासी, या फिर अगर इसमें तीन सौ की सीरीज हो जाएगी तो चौड़ाई वो सौ प्लस चली जाएगी, यानी कि इतना बड़ा Bearing हो जाएगा। और वही bearings हमारे जो ये आते हैं हमारे स्फेरिकल रोलर्स Bearing में, ये हमारे मैक्सिमम हाई लोड के लिए यूज होते हैं। लेकिन ये स्पेशल Bearing मैंने क्यों कहा है, क्योंकि हमारे कुछ इक्विपमेंट ऐसे होते हैं जहां पर हम बड़ा Bearing यूज नहीं कर सकते क्योंकि हमारे जगह नहीं होती वहां पे लगाने के लिए, या हमारा कवर एरिया ज्यादा नहीं होता। इस स्पेशल Bearing को चाहिएगा स्क्रीन पे दिखाता हूं। यह है हमारा गियर बॉक्स। मैक्सिमम या मेनली इसको गियर बॉक्स में ही यूज किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि वहां पर हाई रेडियल लोड होता है। ये Bearing हमारा जो उनतीस चौंतीस का होता है ये हमारा हाई रेडियल लोड पर काम करता है, यानी कि कितना भी हायर लोड हो रेडियल, याद रखेंगे लोड दो प्रकार के होते हैं मेरे, एक स्टेटिक एक रेडियल।
अगर वहां स्टेटिक भी ज्यादा है तो वहां पर मेरा ये एनसीएफ की सीरीज काम नहीं करेगी। ये मैक्सिमम रेडियल लोड के लिए, और लोड भी इतना कि बहुत ज्यादा हो वहां पर काम करती है, स्पेस कम हो वहां पर काम करती है। अगर मेरा स्टेटिक लोड भी बहुत ज्यादा है और रेडियल भी है तो मैं हमेशा स्पेरिकल की बात करूंगा। ये मेरा स्पेरिकल में आता है, तो ये स्पेशल Bearing होता है। और इसकी जगह पर अगर हम कोई दूसरा Bearing लगा देते हैं तो लाइफ उतनी नहीं मिलती, क्योंकि इस Bearing की स्टिफनेस यानी कि उसकी कठोरता उतनी ज्यादा होती है कि वो ब्रेक बहुत कम होता है। और एक यानी कि जो उसकी रोटेशनल होते हैं शाफ्ट के, वो एक एक्सियल होते हैं, यानी कि एक ही डायरेक्शन में चलाने के लिए ये बहुत कैपेबल है, इसलिए ये बहुत हटके सीरीज आई है। अब ये स्पेशल Bearing है तो ये हर जगह मिलेगा भी नहीं और हर जगह यूज भी नहीं होगा। तो याद रखिएगा मैक्सिमम अगर गियर बॉक्स, बड़े गियर बॉक्स, जो बड़े गियर बॉक्स या एलिकॉन के हमारे आते हैं अच्छी कंपनी के, एलिकॉन कंपनी ज्यादातर यही एनसीएफ की सीरीज यूज करती है। इसकी बेसिक सी बातें मैंने बताई। अगर कोई भी मन में क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो तो कमेंट में जरूर पूछिएगा। वीडियो अगर थोड़ी भी अच्छी लगी तो लाइक कर देना, जो चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक फिर मिलते हैं, तब तक के लिए।